नमस्कार दोस्तों, मैं विजय कसाना DIGITAL FREE SHIKSHA के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की भर्तियों को लेकर आज कोर्ट केस था। बहुत बड़ा दिन था साथियों, सभी को फैसले की उम्मीद थी कि आज ही फैसला हो जाएगा, लेकिन किस पक्ष में फैसला जाता हुआ नजर आ रहा है, क्या-क्या जो वहां पर डिस्कस हुआ है और आखिरकार अब आगे क्या रहने वाला है, विस्तार से चर्चा करेंगे। अगर आपको लगता है कि हमारा चैनल विश्वसनीय जानकारी आप तक पहुंचाता है तो आप वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। साथियों, हमने दिन में भी वीडियो बनाकर बताया था कि धैर्य रखें और पॉजिटिव रहें। नेगेटिव रखने के लिए कोई कुछ कहने वाला है, कोई कुछ कहने वाला है, क्योंकि सोशल मीडिया पर जो चल रहा है वो आप देख भी रहे होंगे। लेकिन आज कोर्ट में आखिरकार हुआ क्या, ये तो आपको पता है साथियों, गलतियां तो हुई हैं तभी कोर्ट केस हुए हैं। अगर एचएसएससी गलती नहीं करती तो कोर्ट केस ही नहीं होते। अब जो सोशियो इकोनॉमिक क्राइटेरिया वाले नंबर पर, क्योंकि जो नंबर साथियों कई कैंडिडेटों को ऐसे दिए गए हैं, वो वाला मैटर भी चला है कि एक्स सर्विसमैन या डिपेंडेंट एक्स सर्विसमैन को नंबर दे दिए गए, अब वो नंबर विड्रा हुए नहीं हुए, तो वो जो भी मामला साथियों कोर्ट में हुआ है वो मैटर एक तो चला है। दूसरा, छप्पन सत्तावन पर ज्यादा मैटर तो नहीं खींचा, नेक्स्ट डेट दे दी गई है। और कुल मिलाकर बात यह है साथियों, घबराने की अभी तक किसी को भी जरूरत नहीं है, क्योंकि कल क्या माहौल लग रहा था, आज क्या माहौल लग रहा है और नेक्स्ट डेट के ऊपर क्या माहौल रहेगा, इसका किसी को नहीं पता है। माननीय हाई कोर्ट के द्वारा जो फैसला लिया जाएगा वो युवाओं के हित को देखते हुए लिया जाएगा, ये कंफर्म है। अब फैसला क्या होगा, जब तक फैसला नहीं आता है तब तक सभी साथी अपने अपने हित के हिसाब से उसको बताते रहेंगे। हाँ, हो सकता है आज एचएसएससी कमजोर नजर आई हो, कल एसएससी का पक्ष ज्यादा मजबूत नजर आ रहा था, तो ऐसे जो भी होता है, कल क्या था, आज क्या था और नेक्स्ट डेट में क्या रहेगा, जब तक फाइनल डिसीजन नहीं आया जाए तब तक आपको धैर्य रखना होगा। क्यों? क्योंकि साथियों अभी तक फाइनल डिसीजन कुछ भी नहीं आया है, इसलिए पलड़ा कभी इधर कभी उधर, कभी इधर कभी उधर, इससे आपको पैनिक होने की जरूरत नहीं है। अपने आप को पॉजिटिव रखें और जो भर्तियों से रिलेटेड इनपुट आएंगे वो हम आप तक पहुंचाते जरूर रहेंगे। लेकिन सबसे ज्यादा बात यह है कि आज के फैसले में अभी तक कोई सॉल्यूशन नहीं हुआ है, नेक्स्ट डेट मिली है, नेक्स्ट डेट कब की है ये आप Telegram Channel से हमारे जुड़ लें, आपको पता चल जाएगी कब की नेक्स्ट डेट रहने वाली है। जो जो इंफॉर्मेशन और रहेंगी वो भी आप तक पॉजिटिव वे में पहुंचाते रहेंगे। और साथियों सबसे अच्छी बात यही मानते हैं हम तो कि जितना जल्दी हो सके फैसला आए इतना जरूर है साथियों। नेक्स्ट डेट ज्यादा लंबी नहीं रहने वाली, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के बाद इसकी सुनवाई जल्दी से हो रही है, तो इसमें ज़्यादा नेक्स्ट डेट नहीं दी गई है, लगभग एक वीक का समय बताया जा रहा है और कंफर्म नहीं हुआ है। 6 मार्च की भी शायद बताई जा रही है, लेकिन इसका कंफर्म नहीं है। कंफर्म जो भी नेक्स्ट डेट होगी ऑफिशियल वेबसाइट पर जैसे ही आएगी वो साथियों हम आपको बता देंगे और टेलीग्राम चैनल के ऊपर आप देख लेना। तो साथियों कुल मिलाकर आज की सुनवाई का निष्कर्ष यही है कि अभी तक जज साहब ने कोई फैसला नहीं सुनाया है। जब तक फैसला नहीं आ जाए तब तक धैर्य से आपको उस फैसले का इंतजार करना होगा। ऐसे ही बेहतरीन जानकारी के लिए चैनल के साथ बने रहें। अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।